दूरदर्शन का लोकप्रिय कार्यक्रम है संवाद। मैं कहूंगा कि ये एक खिड़की है, वो दरवाज़ा है जिसके जरिए संस्कृति से सरोकार रखने वाले विरल व्यक्तित्वों से हम लोग आपका साक्षात्कार करवाते हैं, आपको रूबरू करवाते हैं उन शख्सियत से जिन्होंने संस्कृति के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण, कला के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया है। संवाद में हर बार एक नया चेहरा होता है, लेकिन आज जिस शख्सियत से हम लोग आपकी मुलाकात करा रहे हैं वो एक चेहरा नहीं बल्कि एक चेहरे में बहुत सारी और विशेषताएं लिए हुए हैं। प्रशासकीय अधिकारी के साथ साथ कैसे कला और संस्कृति को जीवंत किया जाता है, कैसे अतीत से प्रेरणा लेकर आधुनिकता के मूल्यों को जीते हुए भी लोगों को संस्कारित करने का कार्य किया जाता है, ये बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया है डॉक्टर LALIT_K_PANVAR ने। डॉक्टर LALIT_K_PANVAR वो शख्सियत है जिन्होंने प्रशासकीय अधिकारी के रूप में निरंतर महत्वपूर्ण कार्य किया है। मैं स्वागत करता हूं डॉक्टर पंवार साहब का कि आप संवाद में हमारे साथ आए हैं।
नमस्कार,
डॉक्टर पंवार साहब का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, विराजिए।
धन्यवाद।
मैं आपसे बात कर रहा था कि डॉक्टर LALIT_K_PANVAR साहब जो है ऐसी शख्सियत है जिन्होंने प्रशासकीय अधिकारी के रूप में निरंतर समाज को महत्वपूर्ण दिया है और बहुत सारी बातें आप लोगों से करें, लेकिन पहले डॉक्टर पंवार साहब की जो यात्रा रही है प्रशासकीय अधिकारी के रूप में, लोक का आलोक समाज को प्रदान करने के रूप में और विशेष रूप से विशेष वर्गों के लिए जो कार्य उन्होंने किया है उस पर एक संक्षिप्त यात्रा। आइए एक झलक हम देखते हैं LALIT_K_PANVAR साहब के बारे में, उन व्यक्तियों की जिन्होंने इनके बारे में महत्वपूर्ण बातें कही हैं, इनके संस्मरण साझा किए हैं। एक झलक।
आज एक ऐसे एक शख्सियत हैं यहाँ हमारे राजस्थान में, बाड़मेर में और जैसलमेर में, पूरे राजस्थान में है। और वो एक महानता के धनी और महान एक साधारण और सादगी के धनी और हमेशा के लिए बढ़ोतरी के लिए आर एस और I S जो होते हैं हमारे राजस्थान में, पूरी दुनिया में और भारत में, उसमें से हमारे एक आदरणीय और सम्मानीय और ललित जी पंवार साहब, LALIT_K_PANVAR साहब, तो उनके बारे में आज मैं कुछ मुझे मालिक हिम्मत दे, देगा और ताकत देंगे। उनके लिए मुझे बोलना होगा, क्योंकि उन्होंने जो हमारे लोक संगीत के लिए, लोक कल्चर के लिए जो किया है, उन्होंने आईएएस होते हुए और जैसलमेर में पैंतीस साल पहले वहाँ आप कलेक्टर विराजते थे, तो वहाँ आपने आकर के कलाकारों का दर्द और दुख और समझा। और कलाकारों के बारे में जैसलमेर में हम बहुत आराम से रह रहे थे, मगर एक हमारा रहने का स्थान नहीं था कलाकारों का। तो आपने प्रथम में वहाँ कलेक्टर साहब थे, तब आपने एक कलाकार कॉलोनी वहाँ बनाई, तो आज स्थानीय कलाकार सब वहाँ अच्छा जीवन यापन कर रहे हैं। तो यहाँ से लेकर के स्टार्ट हुई, फिर उसके बाद में लोक संगीत के बारे में, लोक कल्चर के बारे में आपने जो हमेशा के लिए कलाकारों के लिए और कल्चर के लिए आपने जो किया है वो बहुत सराहनीय है। उस वक्त बहुत जो ये कलाकार भी थे और उस कलाकारों के लिए ज़्यादा इतना नहीं हो रहा था, तो आपने कोमलदा से जाकर के मिलकर बात की और कोमलदा ने आपने मिलकर के जो काम किया है, आपने ये लोक कलाकारों के लिए, गांव में बसे हुए कलाकारों के लिए और इतनी जो मदद करना, कलाकारों को मंच दिलाना और लोक कल्चर के लिए जो अब जो इतने होटलें बनी हैं उसका नाम देना, या कोई ऐसी बिल्डिंग बनी उसका नाम देना, तालाब का नाम देना लोक संस्कृति के लिए तो आपने किया है, वो बहुत सराहनीय है।
गरीबों के मसीहा, कलाकारों के मसीहा श्री ललित के पंवार, डॉक्टर ललित के पंवार साहब का नाम आता है तो हर आदमी के दिल में एक खुशी की लहर आती है। और आज तक छोटे से बड़े कलाकारों का इन्होंने जो भी इनके घर पे पर गया है उनका सभी का इन्होंने दिल से सुना है और दिल से सभी की इच्छाएं पूरी की है। और ये पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने कलाकारों की कॉलोनियाँ बना के सरकार के द्वारा समर्पित कलाकारों को की है। ये जन जन के प्रिय हैं और गरीबों के भी मसीहा हैं। और मैं जब से इनसे जुड़ा हूँ, मैं अपने आप को इनको अपना भगवान मानता हूँ। और ये जब तक टूरिज्म में रहे मेरा इनका कभी परिचय नहीं हुआ। जब ये अजमेर आरपीसी चेयरमैन बन के आए, जब से मेरा इनसे परिचय हुआ उसी दिन से आज तक मेरे लिए एक बहुत बड़े भगवान के रूप में है और उनको मैं नमन करता हूँ। आज ये संवाद कार्यक्रम इनको देख के मुझे बड़ी खुशी हो रही है।
भारतीय प्रशासनिक सेवा में आने के बाद डॉक्टर ललित के पंवार ने विभिन्न महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया और सबसे बड़ी बात यह भी रही कि जहां भी जिस पद पर आपने कार्य किया, नवाचार अपनाए और नवाचार अपनाने के साथ साथ कुछ ऐसी पहल भी आपने की जिसके जरिए समाज आलोकित हुआ, समाज को बहुत कुछ महत्वपूर्ण मिला भी। बालोतरा से आप आते हैं, बाड़मेर का छोटा सा कस्बा है बालोतरा, उससे आप आते हैं और उसके बाद भारत सरकार के पर्यटन सचिव के रूप में, संस्कृति सचिव के रूप में, मुख्यमंत्री के सचिव के रूप में और विभिन्न अन्य महत्वपूर्ण पदों पर रहते हुए आपने इस तरह का कार्य किया है जिससे संस्कृति के मूल्यों को जीवंतता मिली है। डॉक्टर ललित कुमार साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत इस संवाद कार्यक्रम में। और हम लोगों का एक कहना चाहिए कि सौभाग्य भी है कि आज आप जैसी शख्सियत यहाँ पर आई है। थोड़ा सा मैं आपके बारे में अगर बात करूँगा तो मुझे लगता है कि ये कार्यक्रम भी छोटा पड़ जाए, क्योंकि आपने निरंतर आने के बाद में, सेवा में आने के बाद में और सेवा से पहले भी आपका जीवन बड़ा प्रेरणास्पद रहा है। आपने एमएससी जीव विज्ञान में की थी, उसके बाद में पीएचडी एक विशेष विषय में आपने की थी कि भारतीय रेगिस्तान में जो पर्यावरणीय पर्यावरणीय पर्यटन जो है उस पर आपने की थी। क्योंकि पर्यटन की जब बात करते हैं तो स्थानों की बात तो की जाती है, उत्पादों की बात भी की जाती है और पर्यटन विपणन की बात भी की जाती है, लेकिन जो डेजर्ट का जो पर्यटन है उसमें पर्यावरण पक्ष की निरंतर उपेक्षा भी की जाती रही है। लेकिन आपने एक महत्वपूर्ण शोध कार्य जो है, बल्कि मैं कहूँ कि 1993 से लेकर 1998 तक जो पीएचडी आपने की, वह भी इस रूप में महत्वपूर्ण है कि आप बहुत स्थानों पर गए भी और जीव जंतु जो रेगिस्तान के जो हैं उनकी जो पारिस्थितिकी है उसको भी जो आपने जिया अपने शोध में जो है। मैं इस बारे में इसलिए कह रहा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ कि ये जो संस्कृति है, पर्यावरण की संस्कृति राजस्थान की जो है, उसके साथ साथ आपने लोक संस्कृति के मूल्यों को जीवंत करने का कार्य भी निरंतर किया। क्योंकि संवाद कार्यक्रम कलाओं से भी जुड़ा था, मैं इसलिए चाहूंगा कि आप जो लोक संस्कृति के जरिए कैसे पर्यावरण संरक्षित होता है उस पर थोड़ा सा अपना मंतव्य बताएं।
धन्यवाद राजेश जी। अगर हम राजस्थान का सांस्कृतिक और ख़ासतौर से लोक सांस्कृतिक परिवेश देखें
जी।
तो अद्भुत है हमारे यहाँ का जो सांस्कृतिक परिवेश, खासतौर से रेगिस्तान का।
जी जी।
उसके तीन चार ऐसे मुद्दे हैं जो विश्व में बहुत कम जगहों पे ऐसे इस तरह के मुद्दे मिलेंगे। हमारे यहाँ की ओरण गोचर की संस्कृति,
जी जी।
इसी तरह से हमारे यहाँ बरसात की एक एक बूंद को सहेजने की संस्कृति,
जी।
एक पानी को तीन बार काम में लेने की संस्कृति, तो प्राकृतिक संसाधनों के विवेकशील उपयोग की जो विरासत हमारे बुजुर्गों ने हमारे पीढ़ियों से जो चली आ रही है, और उसकी वजह से ही जो हमारा थार का रेगिस्तान है, विश्व में कुल तेईस रेगिस्तान है।
अच्छा, जी जी।
पूरे विश्व में तेईस रेगिस्तानों में सबसे अगर हरा भरा ग्रीन और हॉस्पिटेबल अगर रेगिस्तान है तो हमारा थार।
क्या बात है।
आप अरब में जाके देखें, सहारा में जाके देखें तो वहाँ जीवन असंभव है, मगर हमारे यहाँ इतना ज़बरदस्त, और इसका मैं पूरा श्रेय हमारे उन संतों को, जैसे विष्णोई संप्रदाय की अपन बात करें, जामोजी महाराज ने जो उनतीस सिद्धांत दिए, उसमें से अट्ठारह डायरेक्टली रिलेटेड हैं प्रकार प्राकृतिक संरक्षण के प्रति, और जिस क्लाइमेट चेंज की बात कर रहे हैं हम या ग्लोबल वार्मिंग की बात कर रहे हैं, वो जाम्भोजी महाराज ने आज से 500-600 साल पहले की।
जी। हम्म जो अभी कर रहे हैं जिसकी बात, क्या बात
तो ओरण में पेड़ नहीं काटना है। इसी तरह से बरसात की एक एक बूंद को नाडियों में, तालाबों में, बावड़ियों में सहेज के रखना है। तो सिर्फ यही नहीं, लोक संस्कृति के जो ये हमारे परिचायक ओरण, गोचर, बावड़ियाँ, किले, हमारी हेल्दी हैबिट्स, जल संरक्षण की बातें, इन सबको हमने लोकगीतों में भी साथ में उसको किया है।
संजोया है जी।
अब पुराना गाना है, अपन सब राजस्थान के जो लोग सुनते आए हैं, कुण रे खुदाया कुआ बावड़ी पिणिहारी झील।
खुदा कुआ बाग, बहुत बढ़िया
अब बताइए कुआ बावड़ी किसने खुदाए हैं, उनकी उनकी शान में गाने कंपोज किए जाते थे।
जी। ये बहुत बड़ी बात है कि डॉक्टर LALIT_K_PANVAAR जो है प्रशासकीय अधिकारी के साथ साथ लोक कलाओं के चिंतन से भी जुड़े रहे हैं। और एक बड़ी बात मैं आप लोगों को ये भी बताऊं कि डॉक्टर पंवार साहब जहां भी रहे हैं, जैसे भी रहे हैं प्रशासकीय अधिकारी के रूप में, ये प्रयास किया है कि लोक कलाकारों को संरक्षण मिले और वो आगे भी आए। सात वार नौ त्योहार, ये राजस्थान की संस्कृति है कि नौ त्योहार है सात वार में जो है। और खास तौर से एक बात मैं साझा करना चाहूँगा, चूंकि आपकी जहां भी रहे आपने नवाचार किए हैं कि लोक जो कलाकार अपने यहाँ पर जो है, जैसे शास्त्रीय संगीत में घराने होते हैं, उसी तरह से लोक कलाकारों के अपने यहाँ पे घराने हैं, जैसे लंगा, मांगणियार है ना, ढाड़ी, ये सब मिरासी, ये सब घराने एक प्रकार से।
बिल्कुल।
लेकिन जिस तरह से इन घरानों को आगे बढ़ना चाहिए था व्यवस्थित रूप में और जिनको प्रश्रय मिलना चाहिए था, आपको लगता है कि मिला है प्रश्रय या संरक्षण मिला है इनको?
इसमें आपके इस टिप्पणी पे मैं दो सुझाव देना चाहूँगा। पहला सुझाव ये व्यास जी की जो पारंपरिक संरक्षक थे इन विधाओं के, हमारे राजे रजवाड़े या जिनको जजमान प्रथा कहते हैं, तो धीरे धीरे आपने देखा कि राजे रजवाड़े चले गए और जो पारंपरिक जजमान थे उनकी पेइंग कैपेसिटी काफ़ी कम हुई।
जी।
मगर जैसा अपन कहते हैं कि भगवान जब एक दरवाज़ा बंद करता तो पांच दरवाजे खोल भी देता है।
जी।
तो पर्यटन के रूप में हमारे इन कलाकारों को, लंगाओं को, मंगनियारों को, मिरासियों को, और जो भी हमारे कलाकार बंधु हैं, न सिर्फ परफॉर्मिंग आर्ट्स बल्कि जो हमारे शिल्पी हैं, हस्तशिल्पी भी हैं, उनको एक नए जजमान या नए पैटर्न्स मिले, नए संरक्षक मिले। तो आज आप देखिए कि जैसलमेर के छोटे से गांव सत्तों से निकल के राणे खां जी का लड़का मामे खां बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाता है।
बिल्कुल। आ, मैं बात इसलिए भी कर रहा था कि याद दिला रहा था आपको कि आप जब जैसलमेर कलेक्टर आ, हुआ करते थे उस समय भयंकर अकाल की स्थिति बनी थी जैसलमेर में, और उस समय कुछ आपने इस तरह की पहल की थी कलाकार, थोड़ा उसके बारे में आप जानकारी दें।
जी हाँ, कलाकारों की तो आप बात अपन कर ही रहे हैं साथ साथ वो जो जैसलमेर में जब मैं 1985 से 1988 तक कलेक्टर में रहा तो वो सिर्फ अकाल नहीं था राजेश जी, वो त्रिकाल था।
जी। जी। अच्छा, ओहो,
यानी पहला साल काल छियासी, फिर सतासी भी अकाल, फिर अठासी भी अकाल, त्रिकाल।
तो बड़ी चुनौतीपूर्ण भी होती है कलेक्टर की जिम्मेदारी भी जो है।
तो हालत बहुत खराब, हालत खराब थी।
जी
एक आम जैसलमेर के नागरिक की भी एक न सिर्फ जैसलमेर बल्कि बाड़मेर, पूरा हमारा पश्चिमी राजस्थान जो प्रभावित था।
जी
तो जब आम नागरिक इतना प्रभावित था तो कलाकारों को कौन पोषित करता?
जी
तो ऐसे वक्त में वो एक्टिविटीज़ जैसे डेजर्ट फेस्टिवल या पशु मेलों में पर्यटन का जो प्रमोशन, तो पर्यटन को हमने थोड़ा एक्स्ट्रा प्रमोट किया और डेजर्ट फेस्टिवल आज पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है।
हम्म क्या बात है,
उसका जो वर्तमान स्वरूप है उसको मैंने अपनी तरफ से, मेरा विनम्र जो भी उसमें योगदान था, नए इवेंट शुरू किए और कलाकारों को उसमें इन्वॉल्व किया। तो हमने करीब 200 कलाकारों की कलाकार कॉलोनी जैसलमेर में बनाई उस वक्त।
अरे वाह, मुझे लगता है पहली इस तरह की पहल होगी पूरे हिंदुस्तान में जो है।
वो वो हाँ, जहाँ तक मेरी जानकारी है वो अपने राजस्थान में पहले इस तरह की कलाकार कॉलोनी थी। अब अब धीरे धीरे बाड़मेर में और
ऐसे पवार साहब जब ये बात कर रहे हैं तो खास तौर से अल्लाह जिलाई बाई की भी याद आती है कि पधारो हमारे देश जो है सुदूर देशों तक अल्लाह जिलाई बाई पहुंचा था और पधारो हमारे देश नारा जो है एक समय में पर्यटन कला संस्कृति विभाग का रहा, राजस्थान पर्यटन कला संस्कृति विभाग का। और सभी जानते हैं इस बात को कि ये जो नारा, जो लोगो एक प्रकार से जो रहा पर्यटन का, वो आपने दिया था। क्या इसके पीछे भावना रही आपकी कि पधारो हमारे देश दिया जाए, क्योंकि इस तरह के नारे बहुत कम मिलते हैं देखने को।
जी जी उन्नीस सौ इक्यानवे में जब मैंने निदेशक पर्यटन के रूप में ज्वाइन किया तो स्वर्गीय श्री शेखावत साहब मुख्यमंत्री थे, स्वर्गीय पुष्पा जी जैन हमारी मंत्री जी थी और सचिव श्री स्वर्गीय श्री अमर सिंह जी राठौड़ साहब थे। तो बात ये चली कि राजस्थान पर्यटन का लोगो क्या होना चाहिए। तो पहले जो होता था एक सिंपल सा लोगो था, वो आर करके और टी को उन्होंने तलवार की तरह खींच दिया था।
अच्छा। <laughs>
तो मैंने उनसे कहा राजस्थान की जो पहचान है वो तलवारों के देश के रूप, प्रदेश के रूप में थी, वो मध्यकालीन में थी। अब युद्ध का ज़माना गया, अब तो नया आया है, तो कुछ अलग तरह की पहचान होनी चाहिए।
क्या बात है जी
तो जो हमारे पारसी भंडारी जो क्रिएटिव वो थे, उनसे बैठ के साथ बैठ के हमने इस लोगों को डिज़ाइन किया। तो जब टैगलाइन की बात आई तो मेरे दिमाग में अल्लाह जिलाई बाई, पद्मश्री अल्लाह जिलाई बाई जो हमारी मरु कोकिला थी, गौरी बाई मरु कोकिला थी, इस तरह जी तो ये जो टॉप हमारी महान गायिका थी अल्लाह जिलाई बाई, गौरी बाई, मांगी बाई, एक एक से बढ़कर एक, उनका सबका टॉप गाना हमेशा होता था केसरिया बालम आओ नहीं पधारो मारे देश।
जी बिल्कुल, धीरा धीरा सहन और जो आओ नहीं पधारो वाला,
तो वहाँ से मैंने उस मुखड़े को लिया, अब पधारो मारे देश, और उसको हमने प्रमोट किया वेलकम टू माय लैंड. ये पधारो मारे देश नहीं है, देश, वेलकम टू माय लैंड.
क्या बात, हम्म।
तो बहुत कम ऐसी संस्कृतियाँ होगी जहाँ स्वागत में किसी के हम किसी संगीत को या किसी गाने को कंपोज करें। तो वो टैगलाइन फिर मैंने अपनी तरफ से उसमें जोड़ी, लोगो डिज़ाइन किया और वो बहुत लोकप्रिय हुआ।
एक खास बात और भी रही थी कि पैलेस ऑन व्हील्स जो रेलगाड़ी जिसको बहुत चर्चित है और आज तो बड़े जलवे भी उस रेलगाड़ी के जो है, उसकी भी पहल आपके जरिए की गई थी। थोड़ा उसकी कहानी हमारे श्रोता दर्शक जानना चाहेंगे।
जी जी पैलेस ऑन व्हील्स का जो वर्तमान रूप है उसको उसके जनक के रूप में चार पांच लोगों का उसमें ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन रहा है। माननीय शेखावत साहब का, पूर्व मुख्यमंत्री महोदय, जोधपुर के महाराजा साहब गज सिंह जी, पूर्व महाराजा साहब गज सिंह जी, वो उस वक्त अध्यक्ष थे, मैं उस वक्त मैनेजिंग डायरेक्टर था। और रेलवे बोर्ड के हमारे गुजराल साहब थे, अध्यक्ष थे, आर के पुरी साहब थे, जयंत सान्याल साहब थे। तो ये वर्तमान जो रूप आप देख रहे हैं ब्रॉडगेज का पैलेस ऑन व्हील्स, उसके निर्माण में, उसके कंसेप्ट में, हर कोच में एक अटैच टॉयलेट देने के उस कंसेप्ट में उसमें हम लोगों ने दी और वो बहुत लोकप्रिय हुई। और आज भी पैलेस ऑन व्हील्स वर्ल्ड की टॉप टेन रेल जर्नीज में शामिल है। हालांकि इसकी असली शुरुआत तो 1982 में जब महात्मा गांधी जी पे, बापू पे जो फिल्म बनी थी, रिचर्ड एटनबरो ने जो गांधी फिल्म बनाई थी, उसमें उस सीक्वेंस की शूटिंग के लिए पुराने राजे रजवाड़ों के कोचेस को असेंबल किया गया था। तो ओरिजिनल पैलेस ऑन व्हील्स तो 1982 में शुरू हुआ और जो वर्तमान स्वरूप जो आप देख रहे हैं broad gauge palace on wheels, वो हम लोगों ने शुरू किया था और दोनों उत्पाद बहुत लोकप्रिय रहे और आज एक राजस्थान पर्यटन की वो पहचान है।
एक महत्वपूर्ण बात आप लोगों ने नोट की होगी इस बारे में कि पंवार साहब जब बात करते हैं तो परंपरा के साथ साथ आधुनिक मूल्यों को भी पूरा महत्व देते हैं। पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी ने एक खास बात कही थी एक ज़माने में कि जब व्यक्ति चल रहा होता है तो जो पैर रुका हुआ होता है वो परंपरा होती है, और जो पैर चलने के लिए आगे बढ़ता है वो आधुनिकता होती है। और दोनों पैर चलते हैं तभी जीवन संस्कारित होता है, चरैवेति का नाद भी तभी होता है। ऐतरेय ब्राह्मण का बहुत खूबसूरत मंत्र है, चरैवेति चरैवेति। जो व्यक्ति चलते हैं उनको मधु मिलता है, जो चलते हैं जीवन में आगे बढ़ते हैं। बहरहाल बहुत सारी बातें करना चाहता हूँ। एक छोटी सी कहानी आप कहें तो मैं शेयर करता हूँ। बुद्ध के बारे में कही जाती है कि जब बुद्ध से एक व्यक्ति भिक्षा, बुद्ध भिक्षा मांगने के लिए गए किसान के पास में, और जब किसान के पास में जाते हैं बुद्ध तो किसान उन्हें भिक्षा देता है, लेकिन मजाक में कहता है कि मैं तो खेती करता हूँ, आप तो कुछ करते ही नहीं, क्या करते हैं आप? तो बुद्ध उन्हें कहता है कि मैं भी खेती करता हूँ। बोले आप कैसे खेती करते हैं? बोले मैं ज्ञान की खेती करता हूँ, जो लोग मेरे पास आते हैं उनको मेरे पास जो कुछ है उनको देने का प्रयास करता हूँ ताकि संस्कारित जीवन हो और ज्ञान की खेती का प्रसार हो। मुझे लगता है कि पंवार साहब ने भी इसी तरह की खेती प्रशासकीय अनुभव के रूप में की है, चिंतक के रूप में की है। आप जहां भी रहे नवाचार अपनाते हुए बहुत सारी पत्रिकाओं का भी सूत्रपात किया। मैं सूचना जनसंपर्क विभाग की पत्रिका की बात करूँ, सुजस जो है उसको आपने प्रारंभ किया था। अतिथि पत्रिका जो पर्यटन विभाग की उसको आपने आरंभ किया था। और शिविरा पत्रिका जो है अनिल बोरदिया जी के टाइम में निकलने की पहल हुई, लेकिन उसको बाद में बढ़ाने का कार्य जो है आपने शिविरा को किया। और भारत सरकार के पर्यटन सचिव रहते हुए आपने अशोकनामा पत्रिका का जो है पहल की थी आपने जो है। पवार साहब, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जो पत्रिकाओं की पहल हुई आजकल एक लोप प्राय हो रही है इस चिंतन को देखा जाए तो, क्योंकि सुजस बड़ी लोकप्रिय जिसमें आपने निकाली थी उसमें राजस्थान की तमाम जो कलाएं हैं, संस्कृति से जुड़े जो सरोकार है, उन पर विशेष अंक भी निकले थे उस समय जो। सुजस सूचना जनसंपर्क का शॉर्ट रूप है, लेकिन आपने सुजस नाम दिया उसका, उसको छोटा करते हुए जो है, क्या उसके पीछे भावना रही है, क्या अशोकनामा के पीछे रही है, क्या शिविरा को आगे बढ़ाने की आपकी मानसिकता रही है, और कैसे इससे संस्कृति के मूल्य जीवंत होते हैं?
ये मेरा सौभाग्य रहा है कि मुझे राजस्थान सरकार की पांच पत्रिकाओं का प्रथम संपादक और एक, एक तरह से इस, जिसको स्थापित करने का, टाइटल सोचने का और एक तरह से वो मुझे सौभाग्य मिला। सुजस, तो, तो मैं इक्यानवे में डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन था। उस वक्त सोशल मीडिया तो था ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी धीरे धीरे डेवलप हो रहा था और प्रिंट मीडिया एकदम छाया हुआ था। तो मैंने डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन के रूप में पूरे अपनी टीम को यही कहा कि अपन एक इस तरह की पत्रिका निकालें जो पूरे राजस्थान के सूचना, जनसंपर्क और संस्कृति का एक संवाहक बने। और ये नाम भी उन्होंने मैंने ही सजेस्ट किया था, सूचना और जनसंपर्क, सुजस।
हम्म। हम्म।
और जस का मतलब राजस्थानी में होता है यश।
जी।
तो हमारे सूचना और जनसंपर्क निदेशालय का काम, मुख्य काम क्या है कि सरकार की योजनाओं और उनकी अच्छी बातों को, उनके यश को जन जन तक पहुंचाना।
जी।
तो सुजस, तो यश का अपभ्रंश एक तरह से जस है। तो ये सुजस नाम जब मैंने माननीय मुख्यमंत्री महोदय और हमारी स्वर्गीय विद्याजी पाठक हमारी मंत्री थी, उनको जब सजेस्ट किया तो ये नाम उनको बहुत पसंद आया और उन्होंने अप्रूव किया। डॉक्टर अमर सिंह राठौड़ को हमने इसका पहला संपादक बनाया और मैं उसका ओरिजिनेटर था। तो मुझे इस बात का गर्व है कि मुझे सुजस पत्रिका का विजुलाइज करने का और उसका प्रथम बनाने का, हाँ, वो कॉलम फिर मैंने खुद ऐसे डिजाइन किए, यहाँ तक कि कवर पेज भी राजस्थान के झरोखा वो चला।
पर उसमें भी संस्कृति की झलक मिलती है नाम में जो है। जी जी। बिल्कुल, अभी तक वही चल रहा है।
तो चूँकि मेरी माताजी शिक्षिका हैं, पिताजी भी क्राफ्ट टीचर थे, तो वो मुझे विरासत में डीएनए में क्रिएटिविटी, आर्ट, क्राफ्ट और वो मिली, उसका मैंने उपयोग करते हुए। और इसी तरह से प्रौढ़ शिक्षा के डायरेक्टर के रूप में आखर जोत, अभी भारत सरकार में जब मैं मुझे चांस मिला आईटीडीसी चेयरमैन का, तो अशोक नामा पत्रिका मैंने शुरू की। और इवन यहाँ तक कि कार्यक्रम जो जैसे अभी डोमेस्टिक टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए भारत सरकार का एक प्रोग्राम चल रहा है, कार्यक्रम चल रहा है, देखो अपना देश।
देखो अपना देश,
हाँ, उसका ओरिजिनल नाम जो हमने सुझाया था वो था स्वदेश दर्शन।
स्वदेश दर्शन,
वो 2014 में पर्यटन सचिव के रूप में स्वदेश दर्शन का ही एक परिष्कृत रूप देखो अपना देश है। तो धरती की खुशबू को मैं सरकारी फाइलों में बिखेरता रहा हूँ।
क्या बात है।
तो मेरा ये मानना था कि हर फाइल में एफ I L E में एक लाइफ होती है, एल I F E होती है। तो उसको जीवंत बनाना है तो हमको हमारे जड़ों की तरफ जाना होगा, क्योंकि अगर जड़ें मजबूत है तभी हमारा पेड़ जो है वो पुष्पित और पल्लवित होगा। तो मैं इसे परमपिता परमात्मा का बहुत बड़ा वो आशीर्वाद मानता हूँ, माता पिता का, हमारे टीचर्स का, कि वो इस तरह की क्रिएटिविटी उन्होंने मुझे दी कि आज पाँच छः पत्रिकाओं का विजुअलाइज़र और प्रथम संपादक होने का सौभाग्य मुझे मिला।
संस्कृति जीवाश्म नहीं बने, जीवंत बनी रहे, इसके लिए निरंतर ललित के पंवार साहब ने काम किया है। और जब इनके जीवन को देखते हैं तो यूँ भी लगता है कि बहुत सारा और भी हम लोगों को सीखने को निरंतर मिलता है। पधार हमारे देश की बात करें तो मुझे लगता है कि पंवार साहब थोड़ा सा मूड अलग कर लेते हैं, क्योंकि आपका एक बात और बताना चाहूँगा आप लोगों को कि आपका कई भाषाओं पर अधिकार, उर्दू बड़ी नफासत से आप बोलते हैं, हिंदी तो है ही आपका, अंग्रेजी, राजस्थानी, तमाम भाषाओं में जो है, क्योंकि कई बार मैं शेर व शायरी भी आपकी सुनता रहा हूँ पंवार साहब, और मैं चाहूँगा कि गान, क्योंकि संगीत से आपका बचपन से लगा रहा है, कुछ सुना दें अगर हमारे दर्शक श्रोताओं को तो।
हाँ, संगीत तो हम सब के खून में है, क्योंकि मैं जिस परिवार से आता हूँ वो संगीतकारों का परिवार है। मेरे पिताजी क्राफ्ट टीचर भी थे और म्यूज़िक में भी उनका दखल था, बहुत अच्छी ढोलक बजाते थे। माताजी अभी भी हारमोनियम बजाती हैं, हमारे नाना जी और दोनों तरफ से।
अच्छा,
तो चूँकि मैं संगीत के परिवार से हूँ तो बचपन से ही वो ऐसा माहौल मिला, तो मैं भी ढोलक बजाता हूँ। आप कोई भी गाना गाए तो मैं ढोलक के साथ संगत कर सकता हूँ, करीब दस ग्यारह ताल मैं निकाल लेता हूँ।
ये हमने गाते हुए भी सुना है कई बार आपको, हम चाहेंगे कि थोड़ा आपका
हाँ, गान हाँ गाने थोड़ा बहुत गुनगुना लेता हूँ और गाने का शौक भी है और विद्यार्थी जीवन में मैं गाता भी रहा हूँ। तो चाहे हिंदी गाने हो, चाहे गज़ल हो, राजस्थानी गाने, ख़ास तौर से राजस्थानी तो अपना है ख़ास तौर से। और बचपन से जो सुनते आए थे गाने, तो हमारी लोकगीतों की जो मिठास है राजेश जी, उसका कोई मुकाबला नहीं है। अब कुर्जा है, घूमर है, अपना जो कागलिया है, इस तरह के जो गाने हैं वो सैकड़ों साल पहले कंपोज किए गए थे, मगर उनकी धुन आज जैसे जल्ला है, जल्ला गांव, उसकी जो आप धुन देखें आप तो हाँ पूरा, और मोरूबाई, इस तरह के गाने।
आमड़िया पाक्या जल्ला रे मारा आमड़िया पाक्या, बिल्कुल
तो मेरे जो फेवरेट्स गा, गानों में ये जो राजस्थान की जड़ों से जुड़े हुए गाने थे उनको मैं अक्सर गुनाता रह, गुनगुनाता रहता हूँ और सोचता हूँ कि किस हद तक वो उनके गानों के लफ्ज़ यानी उनके अल्फाज और उनकी धुन किस तरह से उन्होंने जोड़ के हमारे एंसेस्टर्स ने कंपोज किए, जो आज भी उनका वो जो फ्लेवर है वो ख़त्म नहीं हुआ। जैसे कि आप, और उसमें इकोलॉजी, परंपराएं, उन सब का वो कितना अच्छा समावेश करते थे। अब जैसे उड़ उड़ रे, उड़ उड़ रे, उड़ उड़ रे, उड़ उड़ रे, उड़ उड़ रे मारा काला रे कागला, जद मारो जद मारो पीयूजी घर आवे, जद मारो पीयूजी घर आवे रे आवे, जद मारो पीयूजी घर।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब इस गाने में परंपरा, शगुन मनाना, फिर वो बता दी कि जब आप आएंगे तो मैं किस किस तरह से आपका स्वागत करूंगी, खीर खान का जीवन बनाऊंगी और उस तरह से वो करती हूँ।
क्या बात,
तो वो एक संस्कृति की अनूठी विरासत है और जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। तो हम बहुत सौभाग्यशाली कि हमारा जन्म राजस्थान में हुआ और एक ऐसा परिवेश हमको मिला।
बिल्कुल आपने कहा, और जब भी आप गा रहे थे तो लग रहा था कि दृश्य चित्र जैसे उभर रहा है कि मनुहार किस तरह से की जाती है और क्या क्या आपको परोसा जाए, किस तरह से आपको जो है किया जाए।
बिल्कुल।
तो इसी संदर्भ में एक और बात करना चाहता हूँ कि आपने जब जो अपना शोध किया था, बल्कि समय समय पर आपका जो चिंतन भी व्याख्यान के रूप में लोगों के सामने आता रहा है, उसमें मुझे एक बात अभी तक स्मृति में है कि आपने जो ओरण जो जिसको कहा जाता है राजस्थान में, उसको थार के जैविक संग्रहालय के रूप में अभिहित किया था आपने कि ओरण जो है थार के जैविक संग्रहालय है।
बिल्कुल।
तो ये जो थार के जैविक संग्रहालय ओरण है, गोचर भूमि जो है, इन सब के बारे में बहुत महत्वपूर्ण काम आपने किया। थोड़ी सी उनके बारे में बताएं कि कैसे उनके जरिए प्रकृति समर्थित कलाओं को जो बढ़ावा दिया जा सकता है।
जी जी बिल्कुल। क्योंकि मैं विज्ञान का विद्यार्थी रहा हूँ राजेश जी, और मैंने एमएससी जूलॉजी में की है और आईएएस में 79 में आया।
जी,
उससे पहले मैं एक वर्ष तक भारतीय कृषि वैज्ञानिक परिषद में वैज्ञानिक था।
आईसीआर में, अरे।
Indian Council of Agriculture Research में मैं साइंटिस्ट था, झांसी में मेरा पदस्थापन था। तो चूंकि मेरा साइंटिफिक बैकग्राउंड था, तो जब मैंने कलेक्टर जैसलमेर के रूप में कार्य संभाला, तो जब ट्रैवल किया तो हर गांव में मुझे ओरण, और कलेक्टर तो मैं बाद में बनाऊँ, बचपन से हम देखते आए थे गांव के ओरण बोरण।
थोड़ा सा ओरण के बारे में भी।
अब ओरण हर गांव के पंचायत में जो एक संरक्षित फॉरेस्ट टाइप हो, होता है, वो एरिया सौ डेढ़ सौ बीघा भी हो सकता है। और अगर अपन कोलू पाबू जी का या भादरिया भादरिया का ओरण देखें, वो पैंतालीस हज़ार बीघे का है।
अच्छा,
तो ये एक तरह से रिजर्व फॉरेस्ट थे जो हमारे रेगिस्तान के, और इनको मैं जैविक संग्रहालय इसलिए कहता हूँ कि desert fauna, flora, desert ecosystem, water conservation, इन सब का और उन सबको एक स्टैंप लगी धार्मिक। तो धार्मिक उस पर स्थान लगने से ये हो गया कि कोई उसमें पेड़ काटेगा नहीं, गिरी हुई टहनी ही आप काम में ले सकते हैं। तो राजस्थान के रेगिस्तान में कुल मिला के सौ से सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा ओरण है, और उनका अगर अपन एरिया देखें तो उस एरिया ने हमारी इस जैविक विविधता को, रेगिस्तान के फोना यानी पशु पक्षी, फ्लोरा यानी पेड़ पौधे, और उनका जो एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, और जब जहाँ ओरण है वहाँ आप देखें वाटर टेबल भी आपको बढ़िया मिलेगी, वहाँ वो एक संरक्षित हुआ ज़बरदस्त।
बिल्कुल,
ये एक तरह से हमारे रेगिस्तान के लंग्स थे और इन्होंने हमें बचाया है।
क्या बात है,
हम्म।
ओरण हमारे पशुधन के लिए एक बड़ा, बहुत बड़ी शरण स्थली होता था। वहाँ उनको खाने पीने को भी मिल जाता था, नाडी में पानी मिल जाता था और बैठने को छाँव मिल जाती थी और चरने के लिए खूब छायादार। अब जब 45 डिग्री 49 डिग्री टेम्परेचर हो, आप ओरण में चले जाइए और किसी पेड़, वो कहते हैं ना, किसी ठंडी जाल के नीचे बैठ जाओ, बड़ी जाल के नीचे बड़ी ठंडक रहती है, बोर्डी के नीचे, हमारे जो पेड़ों के नीचे आप, खेजड़ी के नीचे आप बैठिए पूरा।
जी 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 जी
तो मेरा अभी भी मानना है कि ये हमारे जो ओरण गोचर, इनको हम बचाएं, ये हमारे राजस्थान के लंग्स हैं, ये हमारी आ, हमको एक नया जीवन प्रदान कर रहे हैं, कंटिन्यूटी देते हैं। और ख़ासतौर से जीरोफाइटिक हैबिटेट के लिए, यानी रेगिस्तान का जो फ्लोरल और फॉनल जो रिचनेस है, उसको उन्होंने प्रिजर्व किया है।
जी।
तो ये हमारे लिए बहुत बेशकीमती है।
अच्छा, ये प्रकृति समर्थित कलाओं की बात आपने खास तौर से कही है कि जो बहुत सारी ऐसी कलाएं हैं जो प्रकृति द्वारा समर्थित कलाएं हैं, पेपर मैसी की जैसे कला माने अपन, हाँ। आ, बहुत सारी और जैसे जो गोबर से जैसे लीप के जो गाँव में जो कलाकृतियाँ होती है, मोलेला की बात करें अपन जो नाथद्वारा में जो है, तो इन कलाओं के संरक्षण के लिए क्या कुछ और कारगर प्रयास किए जा सकते हैं?
जी जी, एक अच्छी शुरुआत तो हमारी राजस्थान सरकार ने की कि हर फेयर्स एंड फेस्टिवल में जितने भी टूरिज्म के फेयर फेस्टिवल होते हैं उसमें एक आपने नोट किया हुआ क्राफ्ट सेक्शन भी होता है, तो इनवेरिएबली वो होता है।
जी
और दूसरा, राजस्थान विश्व का पहला राज्य है जिसने पशु मेलों को टूरिज्म के रूप में प्रमोट किया।
बहुत बढ़िया। नागौर का पशु मेला जी जी जी
ये बहुत ज़बरदस्त नवाचार था। अब आप देखिए, पुष्कर का मेला हो, चाहे तिलवाड़े का हो, चाहे हमारा नागौर का पशु मेला, हर पशु मेले में आपको सारे एलिमेंट्स मिलेंगे। आर्ट एंड क्राफ्ट मिलेगा, आपकी एनिमल लाइफ यानी पशु पशु का मेला तो है ही मेन, मगर साथ में सारे एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स मिलेंगे आपको, उस हैंडीक्राफ्ट की पूरी शॉप मिलेगी। तो पशु मेलों के माध्यम से पर्यटन का जो विकास हुआ तो नए पैटर्न्स उनको मिले। इसी तरह से आपने पेपर मैशी की बात की, मोलेला की, आज मोलेला दिल्ली के बड़े बड़े घर घरों में आपको मोलेला के पीसेस मिल जाएंगे, जो हमारे वहाँ के मोहन जी प्रजापति या जो वहाँ के जो आर्टिस्ट उन्होंने बनाए।
बिल्कुल।
हमारे शिवलाल जी अपने भीलवाड़ा के जो फड़ बनाते हैं शाहपुरा वाले, वो फड़ आप देखिए एक स्टेटस सिंबल बन चुकी है।
हम्म
तो मेरा ये मानना है कि इन ट्रेडिशनल कलाओं के संवर्धन में हमारे जयपुर का सलीम कागजी साहब का कितना ज़बरदस्त काम है हैंडमेड पेपर के बारे में।
बिल्कुल, हैंडमेड पेपर का बिल्कुल।
उस्ता साहब बीकानेर के उस्ता जी हिशामुद्दीन जी, वो जो बनाते थे काम, तो ये नायाब हमारी कलाकृतियाँ थी और इनको मंच प्रदान किया राजस्थान सरकार के पर्यटन कला और संस्कृति विभाग ने, राजस्थान सरकार के पशुपालन विभाग ने पशु मेलों के माध्यम से, और ओवरऑल रूप में जब उसको प्रमोट किया गया तो उनको एक नए पैटर्न्स मिले और इसलिए वो आज भी आपको मोलेला में काम करते हुए मिल जाएंगे।
बिल्कुल।
सालावास में दरी बनाने वाले पहले मान लीजिए सौ परिवार थे तो अब वो परिवार डेढ़ सौ हो चुके हैं, क्योंकि दरियों की सीधी मार्केटिंग डिजिटल प्लेटफॉर्म से पूरे वर्ल्ड में हो रही है। अमेजोन पर आज सालावास की दरी उपलब्ध है। हमारा बाड़मेर का रोडा का फर्नीचर कितना पॉपुलर हुआ था। तो इतना समृद्ध है हमारा रेगिस्तान कि जितना अपन करें उतना ही कम है।
पवार साहब, आप राजस्थान से पहले ऐसे व्यक्ति थे जो संस्कृति सचिव रहे भारत सरकार के, पर्यटन सचिव रहे, पहली बार इस तरह से हुई, बाद में तो हुए भी विनोद जुत्शी साहब भी रहे बाद में, लेकिन आप पहली बार आप रहे वहाँ पर। तो पूरे भारत की हम बात करें कि संस्कृति के सरोकार खूब सारे, लेकिन राजस्थान के बारे में खासतौर से कहा जाता है कि गढ़ और किलों के लिए ही नहीं बल्कि कलाओं के गढ़ के रूप में जो राजस्थान को खासतौर से जाना जाता है। तो कैसे राजस्थान की कलाओं को सुदूर देशों तक पर्यटन के जरिए पहुंचाए, पर्यटन की क्या भूमिका हो सकती है कलाओं के संरक्षण में, इस पर थोड़ा सा, क्योंकि आपका बड़ा विसल विरल अनुभव जो इस बारे में है आपका।
पर्यटन का जो अपन वैश्विक स्वरूप देखते हैं तो खास तौर से जो हमारे यूरोप से और अमेरिका से और जो इस तरह के जो विकसित देशों से जो पर्यटक आते हैं, उनका जो नज़रिया वो बड़ा साइंटिफिक और बहुत इको फ्रेंडली होता है।
जी, जी।
और वो आर्ट, क्राफ्ट, वहाँ का सोशल परिवेश, उन सबको बड़ा ध्यान से देखते हैं। अब आप देखिए सूरज कुंड एक कुंड था, उसको प्रमोट किया गया तो आज वो इंटरनेशनल लेवल पे माना हुआ एक फेस्टिवल हो चुका है और हरियाणा को एक नई पहचान दी।
जो मेला होता है दिल्ली का, बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल हरियाणा।
एस के मिश्रा साहब ने उसकी शुरुआत की थी और उन्होंने जो सूरज कुंड को एक tourism, handicraft, art and craft उससे जोड़ दिया, आज वो पूरे वर्ल्ड में उसका। हमारे भी जैसे मेले हैं, जितने भी हमारे तीज त्यौहार हैं, तो पर्यटन ने एक हमारी पारंपरिक कलाओं को एक नया मार्केट दिया, नई पहचान दी, नया संरक्षण दिया और साथ ही साथ जवाहर कला केंद्र जैसे जो संस्थान राजस्थान सरकार ने जो बनाए, वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म बने। भारत सरकार में भी हस्तशिल्प को प्रमोशन करने के लिए अलग से काउंसिल बनी हुई है। मैं, मैं उस काउंसिल में भी आता जाता रहा हूँ। राजस्थान के जो हैंडीक्राफ्ट की एक्सपोर्ट प्रमोशन की जो काउंसिल थी उसका मैं संरक्षक भी रहा हूँ।
आप जवाहर कला केंद्र के भी महानिदेशक रहे हैं।
जवाहर कला केंद्र में मुझे काम करने का सौभाग्य मिला और इतना काम है कि अपन इसको, जैसे मैं कहता हूँ राजस्थान के लिए आर्ट, क्राफ्ट एंड कुजीन, वो आपको राजस्थान के नक्शे पे आप कहीं हाथ रख दें तो वहीं आपको ये तीन चीज़ें तो मिनिमम मिलेगी मिलेगी, आर्ट, क्राफ्ट एंड कुजीन, वो एक अलग तरह से वैरायटी मिलेगी। तो इस मामले में हम लोग लकी हैं और भारत सरकार और राजस्थान सरकार दोनों ने संयुक्त रूप से प्रयास किया कि पर्यटन के माध्यम से इन कलाओं को, इन, इनको संरक्षण मिले, इनको आ, इनका परिवर्धन हो।
क्योंकि पर्यटन का बहुत बड़ा जो बाजार जो है वो हैंडीक्राफ्ट और इस तरह की कलाएं जो है उसके जरिए हो सकती है। और आपने अच्छी बात कही थी कि जो घरेलू पर्यटन है उसको बढ़ावा देने के लिए स्वदेश पर्यटन की जो जिस तरह की योजना भारत सरकार ने शुरू की थी। राजस्थान की खास तौर से बात करें तो राजस्थान में मेले उत्सव इस तरह के हैं कि बहुत सारी पैदल यात्राएं होती है और उसमें बहुत सारे पर्यटक घरेलू पर्यटक के रूप में सम्मिलित होते हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो घरेलू पर्यटन उसका क्या योगदान है पर्यटन के ओवरऑल विकास में जो है?
इसमें राजेश जी, जो हम पर्यटन का जो वर्तमान स्वरूप देखते हैं
जी जी।
और इसमें अगर हम हमारे देश भारत की बात करें तो हमारे यहाँ से तो युगों युगों से चलता रहा है। शुरुआत हुई थी तीर्थाटन से, तीर्थाटन, देशाटन और फिर पर्यटन।
तीर्थाटन से पर्यटन।
तीर्थाटन एंशिएंट पीरियड में तीर्थों की यात्रा से संबंधित था। तो हर व्यक्ति के मन में, भारत का हर नागरिक ये चाहता था कि मुझे तीर्थ जाने का मौका मिले, वो चाहे बनारस काशी हो, चाहे हरिद्वार हो, चाहे ऋषिकेश हो, और चाहे मदुरई हो, और चाहे रामेश्वरम हो, या हमारे बद्री विशाल हो, केदारनाथ हो, या हमारे द्वारका हो, या कामाख्या माता हो।
जी। बिल्कुल।
तो ये स्वप्न होता है हर भारतीय का कि मैं चार धाम की यात्रा करूँ और मैं पूरे। तो शुरुआत हुई तीर्थाटन से, फिर आया देशाटन। देशाटन आया बेसिकली व्यापार के हिसाब से कि मान लीजिए रेगिस्तान में कोई ज़्यादा अपनी, तो हमारे लोग देसावर जाते थे, वो देशाटन। और इसी तरह से अन्य राज्यों के लोग भी दूसरे राज्यों में जाते थे। तो ये पूरा मूवमेंट जो होता था वो उसको अपन कहते हैं देशाटन। तो जब आप तीर्थाटन करेंगे, देशाटन करेंगे और इन दोनों को जब मिक्स किया गया तो वर्तमान का स्वरूप आया जिसको अपन कहते हैं पर्यटन। तो तीर्थाटन फॉर स्पिरिचुअल सेटिस्फैक्शन, आध्यात्मिक उसके लिए, देशाटन for commercial and human endeavours उसके हिसाब से किया। और ये जो पर्यटन का जो वर्तमान स्वरूप है ये बेसिकली एक तरह से हम कह सकते हैं आमोद प्रमोद और एक एंजॉय करने के लिए कि भाई हम थोड़ा अनवाइंड करें, रूटीन काम करते करते थक जाएं तो चार पाँच दिन कहीं घूम आए। तो ये पर्यटन का जो वर्तमान स्वरूप है ये थोड़ा प्लेजर ओरिएंटेड है। अब धीरे धीरे इसका स्वरूप भी अनुभव पर आधारित हो रहा है, यानी एक्सपीरियंशियल टूरिज्म, हाँ, तो आजकल जो टूरिस्ट आते हैं वो कहते हैं हमको मोलेला गांव जाना है, हमें देखना है कि वहाँ मोहनलाल जी किस तरह से प्रजापत जो वो बनाते हैं, हमें सालासर जाके देखना कि कैसे रमेश प्रजापत जी वहाँ दरी बनाते हैं, हमें बरनावा गांव में जाके देखना कि कैसे लंगे रहते हैं, वो अपने बच्चों को कैसे सिखाते हैं, अनुभूति पर्यटन।
वर्चुअल टूरिज्म भी जी, अनुभूत अनुभूत करने के लिए जो है ये अनुभूति पर्यटन हो गया।
तो ये एक पर्यटन का चेंज स्वरूप है। और विश्व पर्यटन संगठन ने ये कहा है tourism for social development, tourism for environmental conservation, tourism for energy conservation.
क्या बात,
तो इसलिए मैंने अपनी किताब में भी इस बात को कहा था कि वो हम उसी पर्यटन को बढ़ावा दें जिसको हम निभा सकें, कल्चरली वो सस्टेनेबल हो। हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, तो हम बहुत ज़्यादा अगर पर्यटक आ गए तो हमारे पानी, ज़मीन, वनस्पति, इन सब पे, संस्कृति, इन सब पे नेगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकता है। कैरिंग कैपेसिटी हमारी कितनी है, तो आजकल ये है। और अब इस बात का मुझे बहुत खुशी है कि राजस्थान टूरिज्म की भी इको टूरिज्म पॉलिसी है, भारत सरकार की इको टूरिज्म पॉलिसी है, और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म एक लेटेस्ट बज़वर्ड है, तो उसको राजस्थान सरकार और भारत सरकार दोनों प्रमोट कर रही है।
बहुत सारी बातें हैं आपसे करते हुए लगता है कि मन अघाता नहीं, बल्कि यूँ कहूँ कि मन भरता नहीं है बात करते हुए, लेकिन समय की सीमा भी रहती है। मैं बहुत संक्षिप्त छोटी छोटी बात आपसे पूछूंगा। जैसे आप आपने बहुत सारे एक चेहरे में कई चेहरे समाहित होते हैं और सकारात्मक चेहरे जिनको कहा जाए। आप राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष रहे, स्किल यूनिवर्सिटी के आप कुलपति रहे और निरंतर आपने जो है एक प्रकार से महत्वपूर्ण नवाचार सभी क्षेत्रों में किए।
बस
तो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में और स्किल यूनिवर्सिटी के कुलपति के रूप में आपने जो संरक्षण कलाओं के लिए जो पहल की थी और जिस तरह से कि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे जीवन में जो है सामाजिक संबंधों में, संस्कृति में, उसके बारे में थोड़ा सा दर्शक श्रोताओं को बताएं।
मैं जब लोकसेवा आयोग का अध्यक्ष था तब पेपर सेटर्स को मैं कहता था कि कला संस्कृति के बारे में भी अपन ज़रूर पूछें, प्रश्न पूछें। राजस्थानी भाषा को प्रमोट करने के लिए भी हमने उसमें प्रश्न और पेपर्स रखे हुए थे ताकि हम राजस्थान की संस्कृति और उनकी भाषा को प्रमोट करें और traditional as well as digital यानी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का हम इस्तेमाल करें ताकि ये पेपर लीक किया इस तरह की जो भी कोई भी कमी आ रही है वो नहीं हो। तो मुझे इस बात का और आपसे शेयर करते हुए बहुत खुशी है कि मैं दो साल तक आरपीएससी का चेयरमैन रहा। 110 एग्ज़ाम हमने कराए, जिसमें से 100 एग्ज़ाम ऑनलाइन करवाए, एक भी पेपर लीक नहीं हुआ, कोई स्टे नहीं आया और पैंतालीस हज़ार युवाओं को हमने ज्वाइन करवाया। और उस वक्त समाचार पत्रों में ये हेडलाइंस आई थी कि फास्ट ट्रैक पर दौड़ी आरपीएससी।
जी जी।
तो इस बात का मुझे बहुत संतोष है कि भगवान ने मुझे अवसर दिया और मैं राजस्थान के युवाओं को, पैंतालीस हज़ार युवाओं को वो उनको उनकी सेवाओं को राज्य की सेवाओं में उपलब्ध करा सके। साथ ही साथ स्किल यूनिवर्सिटी का जब वाइस चांसलर बनने का, प्रथम वाइस चांसलर बनने का सौभाग्य मुझे मिला, तो मैंने कोशिश की कि जो कोर्सेज डिज़ाइन किए जाएं उसमें अगर एक तरफ डिजिटल कोर्सेज है, artificial intelligence, machine learning, robotics, augmented reality, virtual reality, latest subjects, chat GPT तक से लेके, साथ ही साथ हम green house management, organic farming, traditional way of water conservation, इस तरह के कोर्सेज भी करें। जेम्स एंड ज्वेलरी डिज़ाइन के हमने कोर्स ऐसे किया है जो हमारे ट्रेडिशनल आर्ट एंड क्राफ्ट को बढ़ावा दे। तो स्किल्स में राजस्थान हमारा पूरे भारत में एक अलग अपनी पहचान रखता है और वो खासतौर से हस्तशिल्पियों की स्किल्स। तो उन स्किल्स को कैसे रिकग्नाइज करें और जो बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं, अब जैसे कुदरत सिंह जी इतने बड़े कलाकार हैं, उनको पीएचडी की कहाँ जरूरत है, तो उनको क्यों नहीं मानद पीएचडी दी जाए।
जी।
प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस, जिस बात को भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी कह रही है, यूजीसी भी कह रही है। अब जैसे अनवर खान जी पद्मश्री मांगनियार हैं, अब वो इतना ज़बरदस्त गाते हैं, पूरे वर्ल्ड में उनका नाम है, अब उनको अगर हम मानद पीएचडी दें तो डॉक्टर अनवर खां मांगनियार, तो उनको कितना अच्छा लगेगा।
अच्छा लगा, बहुत बढ़िया,
तो इस बात को मैंने प्रमोट किया और मुझे इस बात की खुशी है कि राजस्थान स्किल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के रूप में प्रथम पीएचडी जो हमने स्वीकृत की माननीय राज्यपाल महोदय से अप्रूव करा के, वो हमने विजय वर्मा साहब को, जो हमारे राजस्थान की संस्कृति के, हाँ, जो हमारे राजस्थान संस्कृति के जवाहर कला केंद्र के संस्थापक और राजस्थान की कला संस्कृति में जो महारत या जो योगदान आदरणीय विजय वर्मा साहब का है, कोमल दादा, कोमल कोठारी साहब, विजयदान जी देथा, उस लेवल का कंट्रीब्यूशन हमारे विजय वर्मा साहब के।
क्या बात है। लोग जो जवाहर कला केंद्र की भी स्थापना बड़ी भूमिका रही
तो पहली डॉक्टरेट जो राज्यपाल महोदय से अप्रूव करा के हमने अप्रूव कराई, वो विजय वर्मा साहब की थी।
पवार साहब, बात करते करते यूँ लगता है कि और बातें होती रहे और समय थम जाए और हम आपके अनुभवों को सुनते रहें ताकि और लोग भी लाभान्वित होते रहें। एक क्वेश्चन छोटा सा, क्योंकि समय इस तरह से, ये स्निग्ध मुस्कान आपकी जो है, सेवानिवृत्ति के बाद भी आप अभी भी यंग लगाई दिखाई दे रहे हैं, इसके पीछे क्या राज है?
इसके पीछे हमारी भारतीय संस्कृति की देन, योग, प्राणायाम और किसी के प्रति दुर्भाव नहीं रखना। तो ये मेरे माता पिताजी से मुझे ये संस्कार मिले हैं। कर सको तो किसी का भला करो, बुरा सोचो भी मत। तो अगर आप दूसरों के बारे में अच्छा सोचेंगे तो प्रभु आपके बारे में अच्छा सोचेंगे। और मैं रोज़ाना सुबह 45 मिनट तक योगाभ्यास करता हूँ, शाम को छः किलोमीटर की मैंडेटरी मैं ब्रिस्क वॉकिंग करता हूँ, संयम रखता हूँ, दिन में बाजरा खाता हूँ, रात को ज्वार खाता हूँ और बिल्कुल लिमिटेड उसमें। तो संयम ही जीवन है। भगवान की कृपा से न तो बीपी है न शुगर है, भगवान की कृपा है और स्वस्थ से।
महात्मा गांधी ने कहा था कि मेरा जीवन ही मेरा संदेश है। और मुझे लगता है कि आप सबसे जब ये बातें साझा कर रहा हूँ तो आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि ललित के पवार का जीवन ही अपने आप में संदेश है। बहुत सारे काम एक साथ कैसे किए जा सकते हैं और कैसे उनमें बेहतर उम्दा प्रदर्शन किया जा सकता है, इसकी मिसाल ललित के पवार साहब है। संवाद में ऐसे ही व्यक्तित्व से आपको आगे भी रूबरू कराते रहेंगे। बहुत बहुत आभार पवार साहब आपका और आप सभी का भी।
बहुत बहुत आभार आपका, थैंक यू. उड़ उड़ रे मारा काला रे कागला, जद मारो जद मारो पीयूजी घर आवे, जद मारो पीयूजी घर आवे रे आवे, जद मारो पीयूजी।